बिग बॉस ओटीटी का सीजन टू अपने ड्रामा और ट्विस्ट से ओडियोंस को भरपूर एंटर्टेन्मेंट की डोस दे रहा है। इस सीजन में टीवी एक्टर्स से लेकर यूट्यूबर तक ने पार्टिसिपेट किया। फिल्हाल शो में अब टोटल 8 कंटेस्टेंट बचे हुए हैं। जल्दी पता लग जाएगा कि बिग बॉस ओटीटी 2 की ट्रॉफी कौन अपने नाम कर ले जाएगा। वहीं बॉलिवुड की अतरंगी फैशन क्वीन और बिग बॉस ओटीटी सीजन वन की कंटेस्टेंट उर्फी जावेद का बिग बॉस ओटीटी सीजन टू में कंटेस्टेंट की परफोर्मेंस पर लगातार नजरे गडाए हुई हैं। अभी हाली में बिग बॉस खबरी ने अपने ट्विटर एकाउंट पर उर्फी जावेद का एक वीडियो शेयर किया है। और बागी रोपना दक्के मार के बाहर निकाल देना चाहिए कि ऐसे ही आगे आगे तो फर्स्ट टॉक थ्री में मैं जुसे देखती हूं हो है हमारी बिहार की रानी मनीशा रानी शीज डरली बंदास जो बोलती है दिल से बोलती है बहुत ही प्यूर लगती है मुझे अन द सुना सकते है तो कुछी भी कर सकता है लड़का और थर्ड आल पिक अ वेर्य अन पॉपिलर चॉइस बेविका बतलब जितने फंकी कपड़े पहनती है वह उतना ही फंकी उसका अटिट्यूड है और एक एक कर गे न सारे गदो को सुनाया इसने अकेली बंदी में कोई में आज क्या हुआ घर आपकी देखते रहा हूं उर्फी जावेद ने उन तीन कंटेस्टेंट का भी नाम बताया जिने वे टॉप थ्री में देखना चाहती है पहला नाम मनीशा रानी का है जिनका गेम उर्फी को बेहत पसंद आ रहा है दूसरा नाम उन्होंने फुक्रा इंस सकता है तो कुछ भी कर सकता है और टॉप थ्री में तीसरा नाम उर्फी ने बेबी काका लिया वहीं बिग बॉस के कई एक्स कंटेस्टेंट ऐसे भी हैं जो इस सीजन में अभी शेक और एलविश यादव में से किसी एक को विनर बनते देखना चाहते हैं आप किसे बिग बॉस ओटी टी सीजन टू की ट्रॉफिक किसे जीतते देखना चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें तब तक के लिए देखते रहें जन्हे टाइम्स धन्यवाद